बदलाव दरअसल जो होता है वो किसी को कभी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन अगर कोई बदलाव हुआ है, चाहे उससे इत्तेफाक रखें हम या न रखें हम, वो बदलाव क्यों हुआ है, क्या वाकई वो एक नए अध्याय की शुरुआत है? भूमाता ब्रिगेड जो कि इतने दिनों से सुर्खियों में रहा है शनि शिंगणापुर की वजह से, उसकी तरफ से trupti desai जी हमारे साथ इस वक्त हैं। 400 साल पुरानी परंपरा टूटी है, ये उपलब्धि का भाव आपको लग रहा है या आपको लग रहा है कि चारों तरफ से जो आवाजें कुछ उठ रही हैं, सवाल उठ रहे हैं आप पर, उनमें दम है?
आ, बिल्कुल दम है। और मैं आ, सभी तो कह रहे हैं कि ये भूमाता ब्रिगेड की जीत है, trupti desai की जीत है, लेकिन मैं सभी प्रेक्षकों को कहना चाहूँगी कि ये सभी ने जो सपोर्ट किया, जो यूथ थे, जो महिलाएं थी, जो हमारे साथ पुरुष जुड़े हुए थे, ये सभी की जीत है और इनके आवाज़ में दम था, इसलिए हम ये जीत पाए।
लेकिन तृप्ति जी, लोग तो ये भी कह रहे हैं कि इससे पहले भूमाता ब्रिगेड ने कुछ किया नहीं था, कुछ किया था, ये आपकी संस्था ने, कोई और उसकी उपलब्धि है?
आ, बिल्कुल, आ, मेरी जो संगठना है वो 2010 से काम कर रही है और उसमें हम फार्मर्स के लिए काम कर रहे हैं, कामगारों के लिए काम कर रहे हैं।
हाँ।
जिन महिलाओं के ऊपर अन्याय अत्याचार होता है, बलात्कार होता है, जहाँ जहाँ पे उनको ज़रूरत पड़ती है, मैं कभी भी वहाँ पे जाती हूँ, उनको मदद करती हूँ। तो कहीं ना कहीं हमारा जो आवाज़ आगे आ रहा है, हम लड़ाई रास्ते पे आके उतर के कर रहे हैं, तो जो विरोधक, अ, जो है उनको लग रहा है कि भूमाता ब्रिगेड जो है वो 3 महीने से काम कर रही है, लेकिन बहुत सारी मेहनत की
हम्म। आपका किसी राजनीतिक संगठन से कोई लेना देना नहीं रहा है इतने दिनों में?
अ, अ, अभी जो है, अभी मेरा किसी राजनीति, अ, पार्टी बिल्कुल, अ, पहले था, मतलब, अ, कॉरपोरेशन की जो एक इलेक्शन थी उसमें मैंने, अ, मुझे उम्मीदवारी मिली थी, तो लेकिन उसके बाद पॉलिटिकल पार्टी कैसे होती है, वो कैसे हमारा जो है वो यूज़ करती है, वो मैंने देखा है।
पहले था जी,
तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से मैं जुड़ी नहीं हूँ अभी।
वो पार्टी कौन सी थी?
अ, कांग्रेस पार्टी थी, लेकिन अभी किसी पार्टी से मैं जुड़ी नहीं हूँ और, अ, मुझे नहीं लगता कि आगे भी जुड़ूंगी, अ, जुड़ूंगी, क्योंकि अगर मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी में होती तो बिल्कुल ये मैं आवाज़ नहीं उठा पाती।
कांग्रेस पार्टी से लड़ी जी। जी। हम्म। आप ये इस मामले में जब उतरी तो आपके दिमाग में क्या चल रहा था? वो राजनीति थी, वो धर्म था या वो समाज था?
आ, मेरे मन में यही था कि, आ, आपने सुना होगा कि ये आन-, ये आंदोलन हमने शुरू क्यों किया, तो 29 नवंबर को जब एक महिला शनि प्लेटफॉर्म के ऊपर गई थी और उन्होंने जो शनि शिला का, अ, स्पर्श करके दर्शन लिया, तो उसके बाद गांवकरी और ट्रस्टियों ने एक मीटिंग ली थी और जब महिला ऊपर गई और उसने मह-, अ, भगवान को छुआ, तो गांवकरी और ट्रस्टियों ने भगवान अपवित्र क-, हो गया ऐसा कहा।
लेकिन आपको याद होगा कि उस महिला ने, उन महिला ने उस इंसिडेंट के बाद कहा था कि, अ, मैं माफी चाहती हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं था कि ऐसा करना मना है।
जी। आ, नहीं, आ, ये तो मैंने, आ, नहीं देखा है, लेकिन ये प्यूरिफिकेशन क्यों हुआ?
हाँ।
मैं भी आज भगवान की भक्त हूँ।
हाँ।
आज मुझे लगता है कि बहुत सारी लेडीज़ जो है वो घर में भगवान को, आ, भगवान की पूजा करती है। आ, मुझे तो लगता है और आ, हर कुंडली में शनि आता है, मतलब महिलाओं के कुंडली में शनि नहीं आता है और दूसरों के ही पुरुषों के कुंडली में आता है, ऐसा कुछ नहीं है। और हर एक मंदिर में आप जितनी भी, मुझे लगता है कि आपके बाजू में जहाँ कहाँ शनि के मंदिर है, मारुति के मंदिर है, वहाँ पे महिलाएं जाती है, वहाँ पे तेल चढ़ा सकती है। तो शनि शिंगणापुर में ऐसा क्या है, वहाँ पे गए तो क्यों रेडिएशन जो है वो महिलाएं के ऊपर आते हैं और क्यों हमें अपवित्र ठहराया जा रहा है? तो ये कहीं सहन नहीं हुआ। तो मैंने मेरी पदाधिकारियों महिलाओं के साथ एक मीटिंग की थी और हमने कहा था वहां पे जाएंगे, वह कैसे हम अपवित्र नहीं है और जो gender equality है, जहां पे पुरुष जा सकते हैं वहां पे सभी जगह महिला जा सकती है, ये जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया हुआ जो अधिकार है वो मिलवाने के लिए जाएंगे। और आ, तब इतना बड़ा आंदोलन इसमें होगा ये कभी सोचा नहीं था।
तो जो बाकी मंदिर हैं, कुल ऐसे पांच मंदिर हैं बताया जाता है जहां पर, तो आप हर जगह ये आंदोलन ले जाना चाहती हैं?
नहीं, ऐसे बहुत सारे मंदिर हैं। आ, अभी तो आ, शनि शिंगणापुर का आंदोलन सबसे पहले लिया था, वो तो अभी यशस्वी हुआ है। उसके बाद हमने महाशिवरात्रि को त्र्यंबकेश्वर मंदिर जो महादेव जी का मंदिर है उसमें तो गर्भगृह में वहां भी, भी प्रवेश नहीं है। तो हमारी यही मांग है कि त्र्यंबकेश्वर जो है वो बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है, तो काशी विश्वेश्वर में महिलाओं को प्रवेश है गर्भगृह में, सभी जगह दूसरे ज्योतिर्लिंग में है, तो त्र्यंबकेश्वर में ऐसा क्या है जो महिलाएं वहां पे नहीं जा सकती? तो कहीं ना कहीं परंपराओं
आपने वजह भी जानने की कोशिश की कि क्यों शनि शिंगणापुर में क्यों अनुमति नहीं थी? कोई वजह आपको वहां पर दी?
आ, बिल्कुल, मतलब आ, वजह जो बताई गई तो आ, वो बिल्कुल आ, मुझे हंसी आती है। आ, जो बताया गया कि शनि भगवान को आ, उनके वाइफ ने जो है वो श्राप दिया था, ये एक वजह बताई गई। दूसरा जो है वहाँ तो वहाँ आज आप देख रहे हैं कि हम वहाँ पे जो तेल चढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे तेल से महिलाएं फिसल जाती है, इसलिए महिलाओं को एंट्री नहीं है। तीसरी जो वजह बताई गई कि ये जो शनि प्लेटफॉर्म है वो बहुत छोटा है, तो सिर्फ वो महिलाओं के लिए छोटा है। तो ये आ, मतलब आ, जब मैंने ये सब रीज़न ये किया तो कहीं ना कहीं लगा कि ये हमें फंसाने का जो षड्यंत्र रखा हुआ है, ये कोई आ, पुरानी परंपरा नहीं है।
आपको धार्मिक मान्यताओं में यकीन है, कर्मकांड में यकीन रखती हैं आप?
आ, जो सही बातें हैं उनमें यकीन रखना चाहिए।
सही यानी आपके हिसाब से सही?
आ, नहीं नहीं, मेरे हिसाब से नहीं, लेकिन जो अभी 21वीं सदी में अगर कोई बोलेगा अभी 400 साल की परंपरा बताता है या 100 साल की परंपरा बताता तो अगर अगर वो परंपरा अगर हम 21वीं सदी में करते तो मैं यहाँ पे नहीं बैठती, आप यहाँ पे नहीं बैठती।
जी।
सबको जो है वो आ, आ, दुपट्टा लेके या बुर्का पहन के या नौवारी साड़ी पहन के हमें घर में ही बैठना पड़ता। तो ये कहीं ना कहीं जो गलत परंपराएं हैं उनके खिलाफ का ये आंदोलन है। आ, और सभी आ, जो कोई इस इसको बोल रहा है कि ये धार्मिक कहीं से जुड़ा है तो बिल्कुल नहीं।
शनि शिंगणापुर में जो महिलाओं ने आपका विरोध किया, उस वक्त आपको क्या लगा?
जहाँ पे ये मंदिर है, shani शिंगणापुर हो, त्र्यंबकेश्वर हो, वहाँ पे कहीं ना कहीं ट्रेडिशंस का जो है वो असर रहता है महिलाओं को, क्योंकि ये अभी शुरुआत से उनकी माँ ने दर्शन ले लिया, उन्होंने नहीं लिया, तो कहीं ना कहीं उनमें बदलाव लाने के लिए कैंपेन की ज़रूरत है, अवेयरनेस की ज़रूरत है।
हाँ।
वो तो हम कर रहे हैं, लेकिन उनका विरोध है। लेकिन 95% जो महिलाएं हैं, जो यूथ है, जो सभी कॉलेजेस जो लड़की, सभी जो है वो हमारे साथ है।
आपको ऐसा लगता है कि एक तबके का भी की भी धार्मिक जो भावनाएं हैं वो आहत हुई हैं आपके इस कदम से?
आ, बिल्कुल नहीं, क्योंकि धार्मिक ये मुद्दा ही नहीं है।
नहीं हुई।
हमने कहा था कि जहाँ जहाँ सभी जाति धर्मों के मंदिर है वहाँ पे महिलाओं को जो प्रवेश वर्जित है, ये समानता का अधिकार का है।
आपने कहा जाति और धर्म, जाति की बात, हम धर्म की भी बात कर रहे हैं, तो क्या जहां जिन दरगाहों में नहीं इजाजत है, क्योंकि वहां पर भी मामले दायर किए गए हैं, आप उनके भी साथ जाएंगी?
जी। जी बिल्कुल, अभी तो हाजी अली दरगाह में प्रवेश नहीं है, वहाँ, हाँ जी, वहाँ पे भी जो आंदोलन हुआ वहाँ पे हमने सपोर्ट किया हुआ है।
निजामुद्दीन में नहीं है, दरगाहों में नहीं है। हाँ।
अगले हफ्ते में सभी मुस्लिम महिलाओं को लेके मुंबई में एक हम आंदोलन, प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे आंदोलन से सभी जो महिलाएं हैं, सभी जाति धर्मों की, तो आगे आई है अपने हक के लिए। मतलब महिलाएं जब रास्ते पे उतरती है तो shani शिंगणापुर में क्या हुआ है आपने देखा।
धमकियां नहीं मिलती हैं आपको?
आ, बिल्कुल धमकियां मिलती है, आ, बहुत बार लेटर्स भी आए हैं। उन्होंने कहा था कि आपने अगर ये आंदोलन पीछे नहीं लिया तो आपको मार दिया जाएगा, आपका दाभोलकर किया जाएगा, आ, मतलब लेकिन मैं बिल्कुल डरती नहीं हूँ। अगर हम सही है, हम अगर अच्छा काम कर रहे हैं, तो हम क्यों डरेंगे।
चलिए हम अपने दर्शकों में से कुछ सवाल ले लेते हैं। जी आप पूछिए।
जी, मेरा सवाल ये है कि आपने अच्छा काम किया है, महिलाओं के लिए आप आगे आई। एक संविधान का मंदिर है संसद, संसद में 33% महिला को आरक्षण नहीं दिया जा रहा, बिल नहीं पास हो रहा, आप उसकी लड़ाई लड़ेंगी?
वहाँ की तो लड़ाई हम लड़ेंगे, लेकिन आज जो इशू है, सभी लड़ाई मैं ही लड़ूँ ऐसे कुछ नहीं है, लेकिन लड़ेंगे। जहाँ जहाँ महिलाओं के ऊपर अन्याय है, अत्याचार है, उसके खिलाफ भूमाता ब्रिगेड आवाज़ उठाएगी। लेकिन अभी जो ये आ, हमने स्टैंड लिया हुआ है, तो कहीं ना कहीं जब ये पूरा होगा, मतलब अभी तो आ, ये जो आंदोलन था ये Maharashtra तक सीमित था, अभी हम नेशनल लेवल पे लेके जा रहे हैं। सभी जाति धर्मों के जहाँ जहाँ मंदिर, मतलब गुरुद्वारा हो, दरगाह हो, मंदिर हो, चर्च हो, सभी जगह महिलाओं को प्रवेश मिलना चाहिए।
आरोप आप पर यह भी है कि जहां पर महिलाओं के सामने इतनी बड़ी बड़ी समस्याएं हैं वहां पर आप सिर्फ तेल चढ़ाने की बात करती हैं, इससे किस महिला को क्या आजादी मिल गई?
तेल चढ़ाने की ये बात बिल्कुल नहीं थी, मतलब तेल चढ़ाने के लिए ये आंदोलन था तो ये बिल्कुल गलत सोच है। shani प्लेटफॉर्म के ऊपर महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया जाता था, इसके खिलाफ का ये आंदोलन था, क्योंकि वहां पे पुरुष जाते।
तो ये सांकेतिक था, एक बड़ी लड़ाई की शुरुआत थी ये।
बिल्कुल बिल्कुल बड़ी लड़ाई की शुरुआत थी। और ये कल जो आंदोलन जीत गया है या यश मिला है, ये बहुत बड़ी शुरुआत है gender equality की।
चलिए हम एक और सवाल ले लेते हैं।
मैडम आपसे एक सवाल है कि ये जो मुस्लिम मोमडन लेडीज़ हैं वो नमाज़ नहीं पढ़ सकती ना मस्जिदों में जा सकती हैं, क्या उनके लिए कुछ करेंगी आप?
आ, बिल्कुल करेंगे। मैंने अभी आपको कहा कि बहुत सारी मुस्लिम महिलाएं मुझसे जुड़ी हुई है और उन्होंने कहा है कि आप अगर हमारे साथ रहेंगे तो ये आंदोलन, ये जो लड़ाई है हम आगे आ, कर सकते हैं। मतलब बहुत सारी मुस्लिम महिलाएं सात आठ साल से लड़ रही है, लेकिन उनको कोई आगे नहीं आने दे रहा है।
जी।
उनके जो समाज में वो कोई उनको जो है विरोध भी नहीं कर रहा है और आगे भी नहीं जाने दे रहा है। तो बिल्कुल उनके साथ जो है वो नमाज
जी। यानी ये आपकी लड़ाई का पहला पड़ाव था और बहुत अध्याय इस लड़ाई के बाकी हैं।
बिल्कुल, ये तो शुरुआत थी और बहुत बड़ा अध्याय जो है वो बाकी है।
चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।
जी।
हमारी इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaj Tak.
दिल्ली और हरियाणा में कई मामलों में वांटेड अपराधी दीपक डबास आज सुबह पुलिस की हिरासत से फरार हो गया है। यह घटना उस वक्त हुई जब पुलिसकर्मी दीपक को पेशी के लिए हरियाणा के खरखौदा लेकर जा रहे थे।